नमस्कार, मैं हूं amit dwivedi, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस चैनल power On Wheel पर। और मेरे साथ इस समय Volkswagen की Taigun का बेस वेरिएंट Comfortline है और आपको बताने वाला हूं डिटेल वॉक अराउंड में कि इस गाड़ी में आपको क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं जब आप दस लाख पचहत्तर हज़ार रुपये एक्स शोरूम खर्च करने की सोचते हैं और क्या ये वैल्यू फॉर मनी है या नहीं। तो यही सब जानते हैं और शुरुआत करेंगे इसके चाबी से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है इसकी चाबी, कैसे खुलती है ये रहा, इसमें लगाना पड़ता है। तो इसमें स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं मिलता है, लॉक, अनलॉक और डिग्गी ओपन करने का ये आपको बटन मिल जाता है, तीन। अब इसे बंद करते हैं और डिज़ाइन की बात करते हैं तो इसमें क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं तो आपको पूरा एक्सप्लेन करके बताता हूं। तो सामने आपको ये नॉर्मल हेडलैम्प मिल जाता है जो कि हेलोजन बल्ब के साथ आता है और इसके अंदर आपको क्रोम की पट्टी मिलने वाली है जो इसे एक अलग अंदाज प्रदान करती है, बहुत ही आक्रामक दिख रही है। तो पूरा का पूरा यूनिट ये है, यहीं पर आपको सब कुछ मिल जाता है। नीचे आपको फॉग लैंप हाउसिंग की बात करें तो कुछ नहीं मिलने वाला है, खाली मिलेगा, लेकिन क्रोम की पट्टी उसकी कमी को पूरा कर देती है। ये अच्छा लगने वाला है। और इसमें जो ये ग्रिल मिल रहा है ये बहुत ही खूबसूरत मुझे लगा है शुरुआत से ही, और बीच में ये लोगो मुझे बहुत अच्छा लगा है और आपको भी पसंद आने वाला है। यहाँ पर जो आपको मिल रहा है क्रोम का पट्टी, ये इसके अंदाज को और बेहतरीन बनाता है। और साइड जब नीचे आप देखेंगे तो एक अलग, इससे अलग थोड़ा सा लुक यहाँ पर प्रदान कर देता है और सिल्वर की ये पट्टी इसके डिपार्चर एंगल को बहुत ही बेहतरीन बना देती है। तो ये सब कुछ आपको सामने मिल जाता है। अगर बोनट पर लाइनिंग की बात करें तो यहाँ पर दो चार जो लाइनिंग आपको मिलती हैं बहुत ही शार्प हैं और लगता है कि इसकी खूबसूरती के लिए इस पर उकेरी गई हैं और ये आपको कहीं से डिसअपॉइंट नहीं करती। और अब बात कर लेते हैं इसके साइड प्रोफाइल की। साइड प्रोफाइल की बात करें तो जो आपको सबसे अच्छा लगने वाला है वो है इसका रूफ रेल, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ से निकलता हुआ यहाँ तक चला आ रहा है, एक बड़ा विंडो एरिया मिल जाता है। बी पिलर पर आपको ज़्यादा जब अंदर बैठकर आप देखोगे तो अच्छा लगने वाला है, तो विजिबिलिटी को बाधित नहीं करता है। और यहाँ तक आते आते बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। बॉडी कलर डोर हैंडल मिल जाते हैं और ये जर्मन ठक आपको अच्छा लगने वाला है। क्लैडिंग यहाँ पर मिल जाएगी। और साथ ही जब यहाँ पर आप इसे देखेंगे और सोचेंगे कि क्या चाबी से बंद होता है या नहीं, तो नहीं बंद होता है और आपको इसे एक्सेस करना पड़ेगा। टर्न इंडिकेटर ORVM पर मिल जाते हैं। व्हील की बात करें तो यहाँ पर आपको जो व्हील मिल रहा है दो सौ पाँच साठ आर सिक्सटीन का मिल रहा है। हालांकि ये स्टील व्हील है लेकिन इस पर आपको कवर मिल जाता है। अपोलो के टायर इसमें लगाए गए हैं, लेकिन ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहे हैं। और यहाँ पर जो व्हील आर्च मिलता है तो इसके बीच में जो आपको गैप मिल रहा है बहुत ही जस्टिफाइड लगता है, तो ये आपको पसंद आने वाला है। अब मैं आपको ले चलता हूँ सीधे रियर में, दिखाते हैं वहाँ पर क्या चीज़ें और मिल जाती हैं। रियर की बात करें तो आपको बता दूं यहाँ पर आपको एक बड़ा स्पॉइलर मिल जाता है पीछे की तरफ आता हुआ, जो कि इसमें एक अलग अंदाज देता है। डिफॉगर वगैरह नहीं मिलता है, स्टॉप माउंट लैम्प यहाँ पर मिल जाता है और ये एंटीना नॉर्मल वाला मिल जाता है। अगर इसके टेल लैम्प की बात करें तो यहाँ पर आपको ये ब्लिंकर्स मिल जाते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। हालांकि ये एलईडी नहीं है, आपको हेलोजन बल्ब के साथ ही मिलते हैं और पूरा पियानो ब्लैक फिनिश या इस पर जो मिल रहा है इसको एक अलग अंदाज प्रदान करता है। और ये लाइटिंग यहाँ से लेकर यहाँ तक जो दिख रही है बहुत ही खूबसूरत बन पड़ी है। Volkswagen का लोगो अच्छा लगता है और Taigun यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर जो आपको पार्किंग सेंसर मिलते हैं, वन टू थ्री मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको क्रोम की पट्टी इस जगह पर मिल जाता है रियर बम्पर पर, ये अच्छा लगेगा। और सिल्वर की प्लेट यहाँ पर भी आपको बहुत खूबसूरती के साथ इसमें देने की कोशिश की गई, जो कि बहुत ही आक्रामक गुण बड़ा है। लेकिन अगर आपको देखना होगा इसका साइलेंसर तो इसे झाँक के देखना पड़ेगा, जो कि उस साइड में आपको मिलता है। तो ये सारी चीज़ें रियर में मिलती हैं। और अब मैं क्या करता हूँ, एक्सेस करके दिखा देता हूँ इसका बूट। और यहाँ पर आपको जो जगह मिलती है काफ़ी मिल जाती है, पार्सल ट्रे वगैरह नहीं मिलता है, लाइट मिल जाती है, अच्छा है, फर्स्ट एड किट मिल जाएगा। और जब आप इसे खोलेंगे तो यहाँ पर स्पेयर व्हील मिल जाता है। तो एक अच्छी पैकेजिंग के साथ में बहुत सारी चीज़ें देने की कोशिश की गई हैं। अगर आपको इसमें बहुत कुछ नहीं करना है, दो लो-, तीन लोगों को पीछे नहीं बिठाना है, सामान रखना है, दो लोग बैठने वाले हैं, तो कुछ नहीं करने की ज़रूरत है। आप यहाँ से इस सीट को फोल्ड कर सकते हैं, फोल्ड कर देंगे तो पूरी बेंच बन जाएगी और ये बहुत अच्छी जगह आपको दे जाती है जिसमें आप सारा सामान भर के दो लोगों के साथ लंबी यात्रा कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस गाड़ी में आपको अवेलेबल मिलती हैं। अब मैं क्या करता हूँ, आपको रियर सीट पर ले चलता हूँ, दिखाता हूँ कि वहाँ पर कितना कंफर्ट आपको मिलता है इस बेस वेरिएंट में। तो दोस्तों मैं इस Taigun के बेस वेरिएंट के रियर सीट पर आ गया हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाऊँ कंफर्ट, तो रियर एसी वेंट आपको मिल जाते हैं, कोई चार्जिंग की सुविधा नहीं मिलती, खाली जगह मिलेगी, लगवाना होगा लगवा सकते हैं। दोनों दरवाजे पर पानी की बोतल वगैरह लगाने रख दोनों दरवाजे पर पानी की बोतल वगैरह रखने की जगह मिल जाएगी और यहीं पर आपको पावर विंडो का बटन मिल जाता है। अच्छा एरिया है विंडो का, देखने में अच्छा लग रहा है। यहाँ पर हैंडल मिल जाता है और ऊपर आपको दो लाइट, मतलब दोनों बंदों के लिए अगर लाइट की ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ से ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर बटन दिया गया, हालांकि बहुत हार्ड है और बहुत सारे लोगों को ये पसंद नहीं आया है, लेकिन यहाँ पर दिखता है कि ये कॉस्ट कटिंग आपको Volkswagen, स्कोडा सारी गाड़ियों में आपको यहीं पर कॉस्ट कटिंग नजर आती है। क्यों है ऐसा, इसकी चर्चा फिर कभी किया जाएगा। सीट के कंफर्ट की बात करें तो कुशनिंग अच्छी मिल जाती है और स्टिचिंग आपको बहुत ही प्रीमियम वाली फील देती है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट तीनों पे सीट पर मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर एक आर्मरेस्ट भी मिल, मिल जाता तो ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन ये भी कॉस्ट कटिंग का पार्ट है तो इसकी चर्चा फिर कभी की जाएगी। लेकिन इतनी सारी चीज़ें रियर सीट पर आपको मिल जाती है। अब क्या करता हूँ, आपको ले चलता हूँ सीधे फ्रंट सीट पर और दिखाता हूँ वहाँ क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो मैं इसके फ्रंट सीट पर आ गया हूँ और आपको आगे पीछे ऐसे ही करना है। एडजस्टेबल सीट मिल जाती है यहाँ पर, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हालांकि इस साइड में आपको एडजस्टेबल नहीं मिलता है पैसेंजर के लिए, बट इस सीट को आप कर सकते हैं। कुशनिंग वगैरह अच्छी है। दरवाजे को यहाँ से आपको एक्सेस देना है सबको तो यहाँ से लॉक, यहाँ से अनलॉक, यहाँ से लॉक कर सकते हैं। चारों पावर विंडो मिल जाते हैं और यहाँ से आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं। इस ओ को ये सुविधा दे दी गई है। और सीधे शुरुआत करेंगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से। तो यहाँ पर आपको एक एम I D पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है जो कि आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, जो चाहिए अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। उसका पूरा बटन यहाँ दिया गया है, तो बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। सारे डेटा यहाँ पर आपको नज़र आ जाएंगे। दरवाज़ा खुला रहेगा तो भी आपको, जैसे दरवाज़ा खुला रहेगा कैसा दिखता है मैं आपको दिखा देता हूँ, यहीं पर आपको पता चल जाएगा और ये सब कुछ आपको नज़र आता रहेगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन के साथ में मिल जाती हैं। और इस गाड़ी की ये खूबसूरती है जो कि सारे बटन को, मतलब पूरे एम I D को आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑडियो माउंटेड कंट्रोल दे दिया गया है और इस साइड में आप, क्योंकि ये Volkswagen है तो यहाँ से आपका वाइपर वगैरह चलेगा और यहाँ पर टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं, तो ये ध्यान रखिएगा लेफ्ट हैंड पर। और ये एक छोटा सा आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम जिसपे एप्पल कारप्ले वगैरह सब कुछ मिल जाता है। तो ये अच्छी चीज़ लगी है मुझे इस गाड़ी में। डिवाइस वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो छोटी छोटी चीज़ों के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें कहने की कोशिश की है और पूरा का पूरा लेआउट वही मिलेगा जो आपको इसके टॉप वेरिएंट में मिलता है। एसी वेंट वगैरह उसी अंदाज में मिलेगी, हालांकि कलर में आपको थोड़ा फ़र्क मिलने वाला है। इसकी स्टीयरिंग को आप ऊपर नीचे टिल्ट के माध्यम से ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन टेलीस्कोपिक की सुविधा इस पर नहीं दी गई है। लेकिन ठीक है, क्योंकि बेस वेरिएंट है तो ये सब कुछ चलता है। यहाँ पर आपको एसी पूरा एडजस्ट करने के बटन इस तरीके से कंट्रोल मिल जाता है और यहाँ पर आपको एक बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर आपको पसंद आ सकती हैं उन लोगों को जिनको पैसे भी बचाने हैं और Volkswagen का क्वालिटी भी चाहिए। और ये रहा इसका कप होल्डर वगैरह यहाँ रखने की सुविधा मिल जाती है और यहाँ पर आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसके अंदर आप सामान वगैरह रख सकते हैं। फ्रंट सीट पे आप देखेंगे तो ये पूरा कंफर्ट वही आपको स्टिचिंग जो मैंने पीछे दिखाया सब कुछ मिल जाएगा। दरवाजे पर आपको सामान यानी कि पानी की बोतल वगैरह लगाने की जगह मिल जाएगी और यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स कंपार्टमेंट में इतना सामान रखने की जगह मिल जाती है तो जो कि आपको पसंद आ सकता है। और ऊपर जब आप झाँक कर देखेंगे तो ये यहाँ पर लगेगा चश्मा रखने की जगह है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, खाली छोड़ा गया है। और यहाँ पर लाइट मिल जाती है सामने के लिए, दोनों लाइट यहीं से एक्सेस करते हैं। हालांकि बटन मुझे एकदम पसंद नहीं आए हैं, इसमें ही नहीं स्लाविया में भी इसका जिक्र किया था मैंने, अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा तो पता चल जाएगा कि ये एकदम अच्छे नहीं है, बहुत मुश्किल से ये ऑन ऑफ होते हैं और मुझे लगता है इस पर सोचना चाहिए था Volkswagen को, तो कुछ क्वालिटी यहाँ पर गिर जाती है। इस जगह पर सनवाइज़र पर आपको ये वैनिटी मिरर मिल जाता है, लेकिन ड्राइवर साइड में इसमें आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। और ये पूरा का पूरा अंदाज़ है, एक बार फिर से दिखा देता हूँ। इसमें जो दिया गया है वन लीटर वाला पेट्रोल इंजन मिलता है और ये बहुत ही ज़बरदस्त और धमाकेदार इंजन है। इसका, इसकी चर्चा मैंने अपने कस्टमर रिव्यू में भी किया था जब मैं एक कस्टमर रिव्यू कर रहा था इस Taigun का। तो ये सारी चीज़ें थी जो यहाँ पर आपको अच्छी लग सकती हैं, वो चीज़ें जो आपको पसंद है, हो सकता है कुछ चीज़ें आपको पसंद ना आए, तो आप पर डिपेंड करता है कि आपको क्या चीज़ें पसंद है, उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं वेरिएंट।
तो अगर आपका बजट नहीं है ज़्यादा और आपको चाहिए सिर्फ Volkswagen की Taigun, तो मुझे लगता है इसका बेस वेरिएंट यानी कि कंफर्ट लाइन आपके लिए बना है और आपको ये कहीं से डिसअपॉइंट नहीं करेगी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरा डिटेल वॉक अराउंड इस गाड़ी के साथ में आपको पसंद आया होगा। फिर भी मुझसे कुछ रह गया है, कुछ और जानना जुड़ना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पर चले आएँ, मेरा इंस्टा हैंडल है amit dwivedi, सवाल करें सारे जवाब ले जाएँ।